Hello students, welcome back. My name is Khalique sir and you are watching me on English with Khalique sir. Guys, आज का हमारा टॉपिक है present perfect tense. इससे पहले मैंने इस सीरीज़ पे दो videos डाली हुई हैं, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस और प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस पे। अगर आपने नहीं देखा है तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, जाकर के वहाँ पूरी वीडियो को देख लीजिए। अगर आप इस सीरीज़ को पूरी अच्छी तरीके से देखते हैं तो आपको टेंस कहीं और से भी सीखने की कोई ज़रूरत नहीं होगी। ये आपके लिए इंग्लिश सीखने में एक माइल स्टोन का काम करेगी। इंग्लिश के लिए ज़रूरी है पहले टेंस अच्छी तरह आ जाए, तो आप उसको देख लीजिएगा। ओके, चलिए बात करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि present perfect tense क्या होता है, किसे कहते हैं। तो a verb which shows present time in complete action is called present perfect tense. क्रिया का वह रूप जिससे वर्तमान समय में किसी भी काम का पूरी तरीके से समाप्त हो जाना मालूम हो, उसे हम present perfect tense कहते हैं। क्रिया का वह रूप जिससे वर्तमान समय में, हाल में, अभी किसी भी काम का पूरी तरीके से समाप्त हो जाना पता चले, उसे हम present perfect tense कहते हैं। जैसे मैं खा चुका हूँ, तो मेरे खाने की क्रिया अभी अभी क्या हो गई है, समाप्त हो चुकी है। वह खेल चुका है, उसके खेलने की क्रिया क्या हुई है, समाप्त हो चुकी है। वह खेल चुका है, खेल नहीं रहा है, खेलेगा नहीं, खेलता नहीं, बल्कि उसके खेलने की क्रिया समाप्त हो चुकी है। राम ने परीक्षा पास कर लिया है, राम के परीक्षा पास करने की क्रिया समाप्त हो चुकी है, अर्थात राम परीक्षा पास कर चुका है। ठीक है, अब इसको यूज कहाँ कहाँ करते हैं, कैसे करते हैं, तो बेसिकली हमने यहाँ पर यूज करने के लिए दो हाईलाइट्स दिए हैं। पहला है एक्सपीरियंस या अकम्प्लिशमेंट, कोई भी अनुभव या कोई भी प्राप्ति। कोई भी जब अनुभव करते हैं या कोई भी प्राप्ति करते हैं तो उसको हम present perfect tense में गिनाते हैं, यानी कि उस सेंस के अंतर्गत उसको हम गिनाते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर यहाँ पर मैंने एक चित्र बनाया है जिसमें मैं इसका नाम रखता हूँ राम। राम जीरो से लेकर के पच्चीस तक यहाँ हमने दिया है। राम पच्चीस वर्ष का है। अब राम जो है उस पच्चीस वर्ष में कुछ ना कुछ तो किया ही होगा, उसने पढ़ा होगा, उसने परीक्षा पास करी होगी, आ, वो खेल में आ, कुछ जीता होगा, उसने कुछ ख़रीदा होगा, एटसेट्रा एटसेट्रा कुछ भी। तो उसके अनुभव, उसके कुछ प्राप्ति को हम गिनाएंगे। उसके इस प्राप्ति को जब हम गिनाते हैं तो present perfect tense के अंतर्गत हम गिनाते हैं। जैसे मान लिया कि राम ने शादी कर ली, तो उसकी एक अकम्प्लिशमेंट है। मैंने एक कार खरीदी, क्या है, अकम्प्लिशमेंट है। वह परीक्षा पास कर गया, क्या है ये, अकम्प्लिशमेंट है। ठीक है, तो किसी भी एक्सपीरियंस को या किसी भी अकम्प्लिशमेंट को हम present perfect tense के अंतर्गत गिनाते हैं। नेक्स्ट है एक्शन कंप्लीटेड रिसेंटली, वो काम जो अभी अभी समाप्त हुआ है, वो काम जो रिसेंटली में, हाल में समाप्त हुआ है, उसको भी हम present perfect tense के अंतर्गत रखते हैं। जैसे मैं खा चुका हूं, अब मेरे खाने की क्रिया एक साल पहले तो नहीं हो सकती है, अभी अभी हुई है ना। जब मैं बोल रहा हूँ कि मैं खा चुका हूँ तो इससे आप क्या अंदाज़ा लगाते हैं कि वो अभी अभी मैं खा चुका हूँ, रिसेंटली मैंने खाया है। आ, वह खेल चुका है, उसके खेलने की क्रिया अभी अभी हाल में रिसेंटली हुई है, ठीक है। यहाँ पर राम ने परीक्षा पास कर लिया है, इससे मतलब लगा सकते हैं कि राम हो सकता है 2018 में परीक्षा पास किया होगा, 2016 में परीक्षा पास किया होगा, मैंने ग्रेजुएशन 2016 में कर लिया है। तो अब मतलब ये हुआ कि 2016 बीता हुआ समय है, लेकिन ग्रेजुएशन बार बार तो नहीं करता है। एक आदमी हज पे जाता है तो वह हज कर चुका है हम बोलते हैं। अगर वो हज 2010 में किया है और हम बात कर रहे हैं 2020 में, तो हम बोलते हैं वह वह हज कर चुका है, उसने हज कर लिया है। मतलब ये हुआ कि बीते हुए समय में किसी भी काम को प्रेजेंट से जब हम जोड़ते हैं तो भी हम present perfect tense का इस्तेमाल करते हैं। जैसे मान लिया कि रोहित ने ताजमहल देख लिया है, अब रोहित को दोबारा ताजमहल देखने की इच्छा नहीं है, वो एक बार देख चुका है। अगर वो 2012 में देखा है और वो 2020 में बात कर रहा है तो मीन्स हम पास्ट की चीज़ को प्रेजेंट से जोड़ करके हम यहाँ पर प्रेजेंट बतला रहे हैं। ओके, अब बात करते हैं कि हम इसको बनाएंगे कैसे, इसको बनाने के लिए आगे। ओके गाइस, तो हम सबसे पहले बात करते हैं affirmative sentence के बारे में। affirmative sentence क्या होता है? वो सेंटेंस जिसमें नहीं का प्रयोग नहीं होता है, है ना, उसे हम affirmative sentence या पॉजिटिव सेंटेंस बोलते हैं। रूल है इसका subject plus helping verb plus V three plus object. Verb का थर्ड फॉर्म लगता है इसमें, है ना। हेल्पिंग वर्ब में क्या लगता है? हैव या हैज का प्रयोग। सब्जेक्ट प्लस हैव या has plus V three plus object, have या हैज के रूप में यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब लगता है, ठीक है, प्लस ऑब्जेक्ट। एग्जाम्पल है I have completed this book, मैंने इस किताब को कंप्लीट कर लिया है, अर्थात समाप्त कर लिया है, पढ़ करके मैंने इसको समाप्त कर लिया है। तो सब्जेक्ट में क्या हो गया? I, doer of the action, कर्ता कौन हो गया? आई। आई के साथ हेल्पिंग वर्ब क्या लगा? हैव। आई के साथ क्या लगा? हैव। कंप्लीटेड, कंप्लीट होता है पूरा करना, और कंप्लीट में टी ई डी, ई डी लग गया तो कंप्लीटेड हो गया, वर्ब थ्री, है ना, दिस बुक ऑब्जेक्ट। तो I have completed this book, मैंने इस किताब को कंप्लीट कर लिया है। दूसरा एग्जाम्पल है she has gifted me a book, उसने मुझे एक किताब गिफ्ट किया है, उसने मुझे एक किताब भेंट करी है। She सब्जेक्ट हो गया, डूअर ऑफ द एक्शन हो गया, शी के साथ हेल्पिंग वर्ब में यहाँ पर हैज का प्रयोग हो गया, वर्ब में गिफ्ट, गिफ्ट से बना गिफ्टेड, सॉरी गिफ्ट से बना गिफ्टेड, मी ऑब्जेक्ट, मी क्या हो गया? ऑब्जेक्ट, अ बुक ये भी ऑब्जेक्ट हो गया। अब यहाँ पर दो ऑब्जेक्ट जब हो जाता है तो एक ऑब्जेक्ट डायरेक्ट ऑब्जेक्ट कहलाता है और दूसरा ऑब्जेक्ट इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट कहलाता है। डायरेक्ट ऑब्जेक्ट और इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट किसको बोलते हैं ये हम अगली वीडियो में करेंगे चर्चा। इसको हम दूसरे तरीके से बना सकते हैं, इस ऑब्जेक्ट को पहले, इसको बाद में रख सकते हैं, आगे पीछे कर सकते हैं। जैसे मान लिया she has gifted me a book, तो क्या हो सकता है? She has gifted a book to me. तो बेसिकली हम ये समझेंगे मोटे मोटे तौर पर कि जिस ऑब्जेक्ट के पहले, जिस ऑब्जेक्ट के पहले टू लगता है उसे हम इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट बोलते हैं, और जिस ऑब्जेक्ट के पहले टू नहीं लगता है उसे हम डायरेक्ट ऑब्जेक्ट बोलते हैं। ठीक है, ठीक है, स्ट्रक्चर देखते हैं। पर्सन तीन प्रकार के होते हैं, फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और third person. First person speaker को बोलते हैं, सेकंड पर्सन लिसनर को बोलते हैं, थर्ड पर्सन जिसके बारे में हम बात करते हैं उसको बोलते हैं। अब उस पर थर्ड पर्सन में कोई व्यक्ति या वस्तु भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। First person, I have eaten food, मैंने खाना खा लिया है। आई के साथ किस हेल्पिंग वर्ब का प्रयोग किया गया? हैव का प्रयोग किया गया। वी हैव ईटन फूड, हम लोगों ने खाना खा लिया है, वी के साथ भी हैव का प्रयोग किया गया। सेकंड पर्सन आ, सुनने वाला, यू हैव ईटन फूड, तुमने खाना खा लिया है, you pronoun के साथ हेल्पिंग वर्ब हैव का प्रयोग किया गया है। और सेकंड पर्सन प्लरल में यू हैव ईटन फूड, तुम लोगों ने खाना खा लिया है। मैं बार बार बता चुका हूँ यू का प्रयोग सिंगुलर में भी होता है और प्लरल में भी होता है। अब आते हैं थर्ड पर्सन में। Third person, he has eaten food, he के साथ किसका प्रयोग किया गया है? हैज का प्रयोग हेल्पिंग वर्ब में। She has eaten food, it has eaten food, Akram has eaten food, the boy has eaten food. मतलब ये हुआ कि थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर में हैज का प्रयोग किया जाता है, बाकी जितने भी सेंटेंसेस हैं उनके साथ हैव का प्रयोग किया गया जाता है। मैंने यहाँ बतला भी दिया आपको, हैव का प्रयोग कहाँ जाता है? आई के साथ होता है, वी के साथ होता है, यू के साथ होता है और दे के साथ होता है, और थर्ड पर्सन प्लरल नंबर के साथ होता है। और हैज का प्रयोग ही के साथ, शी के साथ, इट के साथ, किसी भी नाम के साथ या थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर के साथ, है ना। थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर में कुछ भी आ सकता है, मैंने बतलाया था पिछली वीडियो में आपको। जैसे ये पेन हो गया, कोई नदी हो गई, कोई पहाड़ हो गया, थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर में भी एस हैज का प्रयोग होगा और ही शी इट के साथ भी इसका प्रयोग होगा। प्लरल में आते हैं, दे हैव ईटन फूड, उन लोगों ने खाना खा लिया है। थर्ड पर्सन प्लरल के साथ हैव का प्रयोग किया गया है। ओके, अब बात करते हैं हम लोग negative sentence की और interrogative sentence की। अब बात करते हैं हम लोग negative sentence की और पहचान की। negative sentence रूल है इसका सब्जेक्ट प्लस हैव या has plus not plus V three plus object. यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब में हैव या हैज के बाद नॉट लगेगा, हेल्पिंग वर्ब के बाद नॉट लगेगा, ठीक है। He has not seen the Taj Mahal, उसने ताजमहल नहीं देखा है, ठीक है। I have not been in Mumbai, मैं मुंबई नहीं गया हूँ। यहाँ पर मैंने आई हैव नॉट बीन लगाया है, गो वेंट गॉन नहीं लगाया है, ठीक है। आई के साथ जाने के सेंस में और यू के साथ जाने के सेंस में गॉन नहीं लगता है, ठीक है। इसलिए कि मैं जब बात कर रहा हूँ तो मैं यहाँ पर उपस्थित हूँ, मैं यहाँ पर मौजूद हूँ, और जब मैं यहाँ पर मौजूद हूँ तो मैं गॉन नहीं लगाऊंगा बल्कि बीन लगाऊंगा। तो I have not been in Mumbai, मैं मुंबई नहीं गया हूँ, ठीक है। They have not cut a tree, उन लोगों ने ट्री नहीं काटा है, पेड़ को नहीं काटा। यहाँ पर कट के साथ, है ना, ईडी नहीं लगा है, कट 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 वर्ब के बहुत सारे फॉर्म्स होते हैं, है ना। वर्ब के कुछ, अ, रेगुलर फॉर्म्स होते हैं और कुछ इरेगुलर फॉर्म्स होते हैं, उसके बारे में मैं बात करूंगा डिटेल में एक वीडियो में, ठीक है। अभी फिलहाल मैं इसको देखता हूँ, ठीक है। पहचान है, मैं यहाँ पर पहचान अभी बतला रहा हूँ इसलिए क्योंकि negative sentence के कुछ चीज़ें हैं यहाँ, अ, पर दिए हुए। पहचान, अ, चुका है, जिस हिंदी वाक्य के अंत में चुका है, चुकी है, चुके हैं, लिया है, किया है, आ है, ई है, या है, ईटीसी रहता है, तो उस वाक्य को हम present perfect tense में समझते हैं, ठीक है। जैसे मान लिया he has not seen the Taj Mahal, उसने ताजमहल नहीं देखा है। यहाँ पर नहीं दिया हुआ है कि वह ताजमहल नहीं देख चुका है, ठीक है। चुका है, चुकी है भी रहेगा और या है, ये है रहेगा, लिया है, दिया है, जो भी। I have not been in Mumbai, मैं मुंबई नहीं गया हूं। वाक्य के अंत में क्या है, या है, ठीक है। अब बात करते हैं interrogative sentence की। Interrogative sentence दो प्रकार के होते हैं, एक होता है question word और दूसरा होता है wh word, ठीक है। मैं यहाँ पर थोड़ा सा हल्के फुल्के में समझाता हूँ। Question word which answer is given in yes और नो। Question word उसे बोलते हैं जिसका आंसर हम हाँ या ना में देते हैं, उसे हम बोलते हैं question word, ठीक है। जैसे मान लिया आर यू रवि, क्या तुम रवि हो, तो हम क्या बोलेंगे, हाँ मैं रवि हूँ, अगर मैं हूँ तो, नहीं तो मैं नहीं, मैं रवि नहीं, no I am not Ravi, yes I am Ravi, हाँ या ना में उसका आंसर देते हैं, ठीक है। डू यू टेक टी, क्या तुम चाय पीते हो, अगर चाय पीते हैं तो यस आई टेक टी, मैं चाय पीता हूँ, हाँ से शुरू करेंगे, या फिर नो I don't know, मैं चाय नहीं पीता, आई डोंट, ठीक है। तो जिसका आंसर हाँ या ना से शुरू होता है उसको हम question word बोलते हैं, ठीक है। दूसरा है wh word या WH family, which answer is not given in yes और नो, जिसका उत्तर हाँ या ना में नहीं दिया जाता है, ठीक है। जैसे व्हाट इज योर नेम, तुम्हारा नाम क्या है, तब यहाँ पर हम नहीं कहेंगे जी yes my name is Khalique Ahmed, yes my name is Ravi, no my name is dash, जो भी मेरा नाम है वो मैं बताऊंगा, उसमें यस और नो लगाने की ज़रूरत नहीं है। हु इज़ योर फादर, तुम्हारे पिता कौन है, तो यहाँ पर हम आंसर हाँ या ना से, यस या नो से शुरू नहीं करेंगे, जो होंगे उनका नाम बता देंगे, ठीक है। तो जिसका आंसर, जिस प्रश्न का उत्तर हाँ या ना से शुरू होता है उसको हम बोलते हैं question word, जिस प्रश्न का उत्तर हाँ या ना से शुरू नहीं होता है उसको बोलते हैं हम लोग wh word. दूसरा साइन ये है कि question word के शुरू में हिंदी वाक्य में क्या शब्द का प्रयोग किया जाता है, जो प्रश्नवाचक वाक्य हिंदी के क्या से शुरू होता है उसको बोलते हैं question word. जो प्रश्नवाचक वाक्य हिंदी के क्या से शुरू नहीं होता है बल्कि नाउन या प्रोनाउन से शुरू होता है उसको बोलते हैं हम लोग wh word, ठीक है। अब ओके, तो स्ट्रक्चर है इसका interrogative sentence का। Interrogative sentence question word rule है इसका हैव या हैज, पहले हेल्पिंग वर्ब लगाएंगे, plus subject plus V three plus object. Interrogative negative sentence का हैव या has plus subject plus not plus V three plus object. Sentence है have you not done this work, क्या तुमने ये काम नहीं किया है, क्या तुमने ये काम नहीं किया है। Has Ram not completed UPSC exam, क्या राम ने यूपीएससी एग्जाम को कंप्लीट नहीं किया है, ठीक है। तो interrogative sentence question word, interrogative sentence question, interrogative negative sentence question word का स्ट्रक्चर है। Okay, interrogative sentence WH word या WH family.
रूल है इसका डब्ल्यू एच प्लस हैव या has plus subject plus V three plus object. यहाँ पर पहले हम डब्ल्यू एच फैमिली को रखेंगे, हेल्पिंग वर्ब से पहले यहाँ पर डब्ल्यू एच फैमिली को रखेंगे। यहाँ पर पहले हेल्पिंग वर्ब को रखेंगे क्योंकि सेंटेंस में, हिंदी सेंटेंस में क्या पहले शुरू होता है, ठीक है। यहाँ पर डब्ल्यू एच प्लस हैव या has plus subject plus V three plus object, W H plus have या has plus subject plus not plus V three plus object. जैसे सेंटेंस है what have you done for me, तुमने मेरे लिए क्या किया है। अब यहाँ पर जो सवाल है वो क्या से शुरू नहीं हो रहा है बल्कि तुमने से शुरू हो रहा है। तुमने मेरे लिए क्या किया है, तो उस क्या का जो इंग्लिश होगा वो व्हाट होगा। What have you done for me. Why has she not come to the class, वह क्लास क्यों नहीं आई है, ठीक है। क्यों की इंग्लिश होती है वाई, वाई के बाद डब्ल्यू एच में, डब्ल्यू एच के बाद हैज लगा, why has she not come to the class. Come V one होता है, वी टू केम और वी थ्री कम, यानी कि कम वी वन भी होता है और कम वी थ्री भी होता है। How have I not help you, मैंने तुम्हारे कैसे मदद नहीं की है, ठीक है। ओके गाइस, मैं आपको कुछ एक्सरसाइज दे रहा हूं अभी बनाने के लिए, आप लोग अभी बनाइए जल्दी जल्दी और कमेंट बॉक्स में जल्दी से मुझे बताइए कि किसका ट्रांसलेशन क्या होगा। पहला है वह कहाँ गई है, दूसरा है मैंने एक किताब लिखा है, तीसरा है वह घर जा चुका है, चौथा है मैंने सोहन को नहीं देखा है, पांचवा है वह मर चुका है, छठा है क्या तुमने कुछ सुना है, ठीक है। आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी, अगर आपको पसंद आई तो इसको लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। और मेरी पिछली वीडियो को जाके, अ, डिस्क्रिप्शन, अ, में देख लीजिए।